नमस्कार आप देखरें इंडिया खबर लाईव आपके साथ मैं अनुवरा शर्मा खबर आरी हमध्य प्रदेश के विदीशा जिले से धूमधाम से मना शिवरात्री का पर्व लाखों लोगों ने किये महादेब के दर्शन कलेक्टर के आदेश के बाद भी खुली रही शराप की दुकाने जिहां गंजबा सोदा में महाशिवरात्री का पर्व बड़ी ही धूमधाम से मना लाखों सरधालू ने गराम उदैपुर पहुँचकर महादेब के दर्शन किये बिहिप ने पद्यात्रा के साथ पहुँचकर भूले नात के दर्शन किये मेले में राम लीला का मंचन हुआ बहीं जगए जगए दूर दूर से आने वाले भक्तों के लिए पिशाती का बित्रण भी किया गया लेकिन इस महापर्व के लिए पिशासन द्वारा वैठक आयूजित कर सभी विभागों को जिम्मेदारी दी गई थी कलेक्टर कॉसलेंद्र विक्रम सिंग द्वारा पूर्व में हुई वैठक की समिक्षभी कही गई थी लेकिन अवकारी विभाग ने कलेक्टर के आदेसों को नजर अंदाज करती हुए शिवरात्ती के परव पर उदरपुर की शराप की दुकाने खुली रखी जिसमें बूरे बच्चे शराप की दुकान से शराप खरीदते हुए देखे गई जब इस विसाय में अवकारी अदिकारी एम के विश्व करमा से बात की गई तो उनका कहना था कि कलेक्टर मोहदय से कोई आदेस प्राप्त नहीं हुआ है इसलिए सबी दुकाने खुली हुई है इस विसाय में अवकारी ठेकेदार ग्यानोश वाल का कहना था कि आदेश के बारे में अवकारी अदिकारी से बात कीजिए मेरा तो ठेका चार-पाज वर्ष से शिवरात्ती के दिन में एक दुकान खोलता हूँ अब देखना है कि शिवरात्री के पावन पर्व पर अविकारी ठेकेदार और अधिकारी दोरा कलेक्टर के आदेशों को दर्कनार किया गया है अब कलेक्टर मोध है क्या कारवाई करते हैं बागी छेत के सभी शिवालों में आधिरास से ही पूजन अर्चन प्रारम हो गई थी मंदिरों के साथ साथ घरों पर भी नागरों को ने भगवान भोलेनात का विशेक करके शिवरात्री का पर्व धूमधाम से मनाया बिदीसा से इंडिया खवल लाइव संबाददाता एलन चौवे की एक रपोर्ट तो वजे से ये शुरू हो गया था और अभी तो भीड कम है जैसे जैसे बारा बजे के बाद भीड का आना ज्यादा शुरू होगा और ये पीक अवर्स तक 5-6 बाई तक चले हैं जिसमें पुलिस भी है, सेफ भी है, एंसीजी भी है और लोकल वालिंटिर्स भी है हमारे और मंदिर में और मंदिर के बाहर बेवस्था लगी हुई है और पबलिक सुबह से आना शुरू हो गई है और सुजारू वेवस्था चल लगी है, सेफ ठीक शुरू है